कानपुर से अब खबर, जहां चकेरी में फिर हुआ दो गुटों में gangwar. दोनों पक्षों की तरफ से कई राउंड गोली चलाई गई, तो दबंगों ने गोली के साथ जमकर पत्थरबाजी भी की है। तो इलाकाई लोगों में दहशत का माहौल है। घटना की सूचना पर भारी पुलिस बल मौके पर पहुंचा है। सी सी टी वी कैमरे में कैद हुई है ये पूरी घटना। चकेरी थाना क्षेत्र के सफीपुर इलाके की घटना है। अपडेट लेते हैं, हमारे संवाददाता रामजी शर्मा हमारे साथ जुड़ गए हैं। रामजी, क्या कुछ अपडेट मिल रही है इस पूरे मामले में? फिर से देखिए ये पूरा मामला सामने आया है जहां दो पक्षों में विवाद हुआ है, कई राउंड गोलियां भी चली हैं, क्या अपडेट है?
जी बिल्कुल, मैं बता दूं पूरा मामला चकेरी थाना क्षेत्र के सफीपुर क्षेत्र का है, जहां पर पिछले काफी समय से वहां पर दो गुट है, एक रमेश निषाद है और एक दूसरा तिवारी परिवार है, जो कि काफी समय से इन लोगों के वर्चस्व को लेकर के विवाद चला आ रहा है। कई बार मारपीट हुई है, दोनों पक्षों के मामले दर्ज हुए। एक बार फिर जब इनके घर में घटना हुई थी, बमबाजी हुई थी, तब उन्होंने सी सी टी वी कैमरे लगाए थे, जिसका विरोध जो आरोपी पक्ष है, जिन्होंने कल देर रात बमबाजी करी है, पथराव किया है, फायरिंग करी है, उनका कहना कि सी सी टी वी कैमरे हटाने के लेकर के लगातार विरोध लगाने को लेकर लगातार विरोध है, जिसको लेकर के एक बार फिर उन लोगों ने वर्चस्व कायम करने के लिए रमेश निषाद के परिवार में उनके घर के बाहर पहुंचते हैं, वो आज पथराव करते हैं। पथराव करने का जब उन्होंने विरोध किया, छत से उन्होंने पथराव किया, तो दोनों पक्षों पथराव होने लगा। ऐसे में जो तिवारी के जो गुर्गे आए थे, जो गुंडे आए थे, उन लोगों ने फायरिंग करने लगे। करीब छह राउंड फायरिंग करी है, जिससे पूरे इलाके में दहशत का माहौल व्याप्त हो गया। इलाका के लोगों ने घर के दरवाजे बंद कर दिए और संबंधित थाने में सूचना दी। सूचना मिलते ही ए सी पी अमरनाथ यादव सब आसपास के दो थानों का फोर्स लेकर मौके पर पहुंचते हैं। जब तक दबंग धमकी देते हुए आज फरार हो जाते हैं। पुलिस ने रमेश निषाद की तहरीर पर जो दबंग जो फायरिंग कर रहे थे, पथराव कर रहे थे, उनके खिलाफ धारा तीन सौ सात समेत कई गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज कर दिया।
हम्म
हालांकि इस पूरे घटनाक्रम में अभी तक किसी भी आरोपी की गिरफ्तारी नहीं हो चुकी है, लेकिन ए सी पी अमरनाथ यादव कहना है कि बहुत जल्द जिन्होंने फायरिंग करी है, पथराव किया, उनकी गिरफ्तारी की जाएगी और उन पर कानूनी कार्रवाई की।
बिल्कुल, देखिए लोगों में दहशत का माहौल है और ऐसे में किस तरीके से संज्ञान लिया जाता है देखना होगा। बहुत शुक्रिया रामजी आपका तमाम जानकारी के लिए।